फिल्म अंधाधुन के लिए बेस टेक्टर का नाशनल अवार्ड जीत चुके आयुशमान खुराना एक ट्रेस नुसरत भरूचा के साथ दे कपिल शर्मा शो में पहुंचे दोनों वहाँ अपकमिंग फिल्म ड्रीम गला के प्रमोशन के लिए गए थे कपिल से बाचीत के दोरान आयुशमान ने अपनी जिन्दगी से जुड़े कई खुला से किये मसलन उन्होंने बताया कि कॉलेज के दिनों में वे अतिरिक्त पैसा कमाने के लिए ट्रेन में गिटार बजा कर गाने गाते थे एक दिन में एक हजार रुपए तक कमाई दरसल कपिल शर्मान ने इस घटना को अफवाह बताते हुए आयुशमान से सच्चाई जानने की कोशिश की थी जवाब में उन्होंने कहा हाँ यह सच है कि कॉलेज के दिनों में मैं और मेरे दोस्त चंडीगर इंटर सिटी ट्रेन के द्वितिय श्रेनी के डिबबे में यात्रा करते थे वहाँ हम गिटार बजाते और गाते थे कई बार लोग प्रभावित हो जाते थे तो हमें पैसे दे देते थे हमने एक दिन में लगभग एक हजार रुपे तक कमाए हैं आयूश मान ने यह भी कहा कि कई बार दोस्तों के साथ उनकी गोवा यात्रा भी ट्रेन के डिबे से कमाए गए पैसो से होती थी नुसरत के बारे में अफवाह एपिसोड के दोरान कपिल ने नुसरत भरुचा को लेकर भी अफवाह साज़ा की उन्होंने एक ट्रेस से पूछा कि क्या वे अपने पैरेंस की इकलोती संतान हैं जवाब में हाँ मैं मिला तो कपिल ने कहा कि उनके बारे में अफवाह है कि वे पंदरा साल तक अपने पैरेंस के बीच सोती थी इसी वज़े से उनका कोई भाई बहन नहीं है यह सुन नुसरत थाहा का मार कर हंस पड़ी नुसरत ने स्वस्थ और चमक तिकाया का राज़ेर करते हुए कहा कि वे सफेद कौफी की आदी है